आज घर पे कुछ करीबी गेस्ट आने वाले थे इसलिए ये मा कई परकार की रेस्पी बनाती है और पापा ममी दोनों टेबल पे परोस ही रहे थे तभी ममी का नजर अपने लादले बेटे के फोटो पे जाता है तो ये मा सोचने लगती है कास आज मेरा दोनों लादला बेटा घर पे ही होता तो अपना पसंदीदा रेस्पी देखकर बहुत खुसता और इनके आँख से आँसू टपकने लगते हैं तो पापा आकर मा के कंधे पे हाथ रखते हैं पापा रिसीब करके मा को दे देते हैं तेबल पर रखे सारे रस्पी को अपने दोनों लादले बेटे को दिखा दी है और बरही मासूमियत से बोलती है बेटा आज हमने कई परकार के रेस्पी बनाया है लेकिन तुम लोगों के बिना ये सब बेकार है इतना बोलते हैं ये रोने लगती है अपने मा को रोता देखे दोनों लरका रोने लगता है तो ये पापा आकर इन्हें छुप कराते हैं दोस्तो दुनिया के हर मा को सबसे ज़्यादा खुछी फुट न खाकर अपने बच्शे को खिलाने में मिलती है